दोस्त में आपका होस्ट अंदोस्त आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ और एक ने वीडियो में आप इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप न करें मैं आपको इस वीडियो में एक ऐसी ही एप्लिकेशन के बारे में जानकरी देने वाला हूँ जो कि इसी परकार का दावा करती है और गाईज आपको मैं एक बात क्लियर कर देता हूँ देखिए मैं किसी भी व्यक्ति को लोन से लोन लेने के लिए प्रोसाइट नहीं करता हूँ मेरा उदेश्य है आपको अवेर करना जागरूप करना मैं आपको पूरी सत्यता दूँगा application की क्या ये application आपके लिए बहतर होगी या नहीं होगी आपको ये खुड decide करना है अपने बुद्धी विवेक से मैं आपको दोन दूँ देखिए आप पहले वीडियो को completely देखिएगा अगर वीडियो को आप completely नहीं देखते हैं और आप ऐसे ही application को डाउनलोड कर लेते हैं आपके साथ में जो भी भविश्य में इशू होगा उसके लिए आप स्वयम जुम्यदार होंगे ठीक है और जो भी जानकरी में यहां पर application को 3.7 की rating मिली हुई है अगर बात की जाए application को review किस type के मिले हुए है देखिए पहले व्यक्ति ने इसके बारे में बिल्कुल भी ठीक ठाक नहीं कहा है दूसरे व्यक्ति ने भी बिल्कुल भी ठीक ठाक नहीं कहा है तीसरे व्यक्ति ने भी ठीक ठाक नहीं कहा है जैसी आप see all review में जाएंगे आपको यहाँ पर दो section मिलेंगे section तो कई सारे हैं लेकिन दो section बहुत important है एक positive का ठीक है दूसरा critical का तो आप ज्यादा महत्व जो है critical को दें critical में यहाँ पर जो भी व्यक्ति को issues application से हुए है वो यहाँ पर clear तरीके से mentioned हैं देखिए आप देख ल जाएगा ठीक है अब यहाँ पर देखिए positive का section भी है बट positive में क्या होता है यह application वाले क्या है यह खुद का खुदी अपने किसी मतलब employer से या फिर अपने किसी जान पैचान वाले से review करा लेते हैं तो positive में ज्यादतर यह review आते हैं ठीक है अब बात कर लेते हैं इसके about section की देखिए about section की बात की जाए तो देखिए about section में भी बढ़ी बड़ी बाते हैं पहुत कुछ इसने कहा है कि हम ऐसा कर देते हैं हम वैसा कर देते हम इतने दिन के लोन देते हैं लेकिन सबसे बड़ी problem क्या है यहाँ पर इसने यह बिल्कुल भी mention नहीं किया है कि कि किस bank और NB FC के थुरू ये आपको रेने प्रतान कराती है ठीक अब इसका कहना है ये आपको pen card आधार card पे लोन देगी लेकिन हम आपको बता दें देखिए यहां से आपकी पूरी permission ली जा रही है आपके contact की permission आपके camera की permission आपके location की permission आपके phone में जो भी data है उस सब की permission इसने यहां पर ले हुई है आप लोग यहां पर देख पा रहे होंगे ये आपके लिए काफी problem create कर सकता है अगर आपने इनका पूगतान करने में एक या दो दिन की देरी कर दी तो मानो आपकी इज़त को पूरे तरीके से ये तहस महस कर देंगे आपके relative में call करके कहेंगे भया फलाना व्यक्ती चोर है भया फलाने व्यक्ती ने 420 कर दिया है भया फलाने व्यक्ती ने ऐसा कर दिया है भया फलाने व्यक्ती ने वैसा कर दिया है और आपकी contact list में कुछ ऐसी अश्लील तस्वीरे भी भेजी जा सकती है जिससे कि आपको काफी मतलब बेज़ती महसूस होगी और बहुत ज़्यादा आपको दिक्कते आ जाएंगे और लोन कितना देते हैं ये जो यहाँ पर इन्हों ने दावे किये हुए ना अबाउट सेक्शन में इसके आधार पर आपको लोन नहीं देते हैं आपको लोन देते हैं साथ दिन और पंदरा दिन के लिए कितना हजार या दो हजार रुपे अगर आप सोच रहे हैं कि ये आपको 30 सेकिंड के अंदर 100% लोन दे देगी 10,000 रुपे का तो आप गलत नहीं में बिल्कुल नहीं देगी आपको लोन कितना देगी 2000, 3000, 4000 और कितने समय के लिए सिर्फ और सिर्फ 7 दिन या 15 दिन तो आप अब ये सोच लिजेगा आप लोग सर्च करते हैं न्यू दमाकेदार लोन एप्लिकेशन डिफोल्टर्स के लिए 2022 में आपको ऐसी एप्लिकेशन नहीं मिल सकती जो कि आपके पैन काड आधार काड पर रिंड देदे सभी एप्लिकेशन जो मेरे देखने में है आपकी contact list बगएरा device का data बगएरा लेती है तो अब ये सुनिश्चित आपको करना है क्या आपको ऐसी एप्लिकेशन से लोन लेना है क्या आपको ऐसी एप्लिकेशन पर अपना भविशे परबात करना है क्या आप चाहते हैं कि आपके pen card आधार काड का किसी चाइना के व्यक्ति के हाथ लग जाए और वो व्यक्ति उसका misuse गर ले चाहते हैं आप चाहते हैं तो comment में बताना और ऐसी application से अगर लोन लेना चाहते हैं तो भी comment में बताना अगर आप बात करेंगे इसके नाम की तो इस application का नाम कुछ इसी प्रकार का है यहाँ पे देख लीजेगा Easy Bravo Cash Loan App ठीक है ओनलाइन यह इसका application का नाम है ध्यान से देख लीजेगा इस application को और अगर आपको detail में देखना है कि यह application वाके में मतलब fraud कर रही है नहीं कर रही है तो आप मेरी पुरानी वीडियो जाके देख लीजे वहाँ पे आपको जानकारी मिल जाएगी तो मेरे दोस्त आप किसी अपने यार दोस्त से पैसा ले लें आपके लिए वो बहतर होगा आप ऐसे टुची application के लिए apply ना करें देखिए इन से नुकसान क्या है पहली बात तो ये किसी बैंक या NBFC के थुरू नहीं आती है अगर कोई issue 22 से में create होता है तो आप किसको बताएंगे कहाँ complaint करेंगे किसके पास जाएंगे ठीक आपके data का miss use हो गया तो आप क्या कर सकते हैं आपके pen card आधार card का किसी ने miss use कर लिया तो आप उसका क्या कर सकते हैं बहुत सोचने वाली बाते हैं इसलिए आप ऐसी application से loan ना ले ठीक है आप देखिए यहाँ पर आपको 3 dots नजर आ रहे होंगे तो आपको इन 3 lines पर click करना है तो आप जैसे 3 lines पर click करेंगे आपको यहाँ पर click करना है और यह जो आपको box नजर आ रहा है आपको इस box में सारी detail फिल करनी है कि भई application ने about section में जो जानकरी दी है कुछ इसी परकार की दी है कि हम आपको इतना loan देते हैं लेकिन जो जानकरी about section में दी है उसके आधार पर इस application ने कोई भी रिंड नहीं प्रदान कराया फिर उसके बाद में आपको यहाँ से okay कर देना है उससे क्या होगा आपके साथ साथ में बहुत सा लोगों की help हो जाएगी और कोई व्यक्ति इनके चक्कर में नहीं पड़ेगा ठीक यह आपके लिए करना बहुत जरूरी है और देखिए यहाँ पर देखा जाए आप अगर अपने review भी देंगे तो बहुत अच्छी बात है वो आपके लिए बहतर होगा देखिए इस application के बारे में जो भी मैंने जानकरी दी है कि contact list में call जाती है हरास किया जाता है वो सब play store के आधार पर दी है इस application के बारे में मेरे पास में personally कोई complaint नहीं है बट जो भी जानकरी यहाँ पर है और भूत application ऐसा करती है उसी के आधार पर मैंने जानकरी दी है अगर आप downloader की बात करेंगे तो देखे downloader भी यहाँ पर अभी तक इस application को जादा नहीं मिले है जादा नहीं मिले है मातर 50 के और ये आगे तक जाए इससे पहले पहले ही इसके बारे में आप लोग को complaint करना ज़रूरी है प्लेश्टोर को आपको loan मिल जाएगा इतना इतना defolters है आप चाहते हैं कि आपको 2022 में कोई ऐसी application मिल जाए जो कि आपको आसानी से loan दे दे ऐसी application आसानी से loan नहीं देंगी आपका data और collect कर लेगी और मैं आपके लिए वीडियो ऐसी परकार की ले करके आता रहता हूं कि रिपया करके चैनल को सब्सक्राइब करें और गाईज अगर आप में ट्विटर, इंस्टाग्राम या फिर फेस्बुक पर फोलो करना चाते हैं तो link सभी के वीडियो के description box में दे दिये हैं और गाईज आप में टेलिग्राम पर भी फोलो कर सकते हैं इसका link में आपको pin comment में दे दूँगा टेलिग्राम पर भी आप हमें जरूर सब्सक्राइब कर लें वहाँ पर भी हमारा चैनल है धन्यवाद